सभी को मेरा नमस्ते। धर्म संस्कृत के डुध्रे धारण पोषणीय शब्द से बना, जिसका अर्थ होता है जो तत्व, जो तथ्य, जो सत्य किसी भी व्यक्ति अथवा वस्तु को धारण करते हैं। किसी भी वस्तु का जो मूल स्वभाव होता है वो धर्म होता है। जैसे पानी का धर्म बहना, अग्नि का धर्म जलाना, जैसे पेड़ पौधों का धर्म ऑक्सीजन देना, फल देना, यदि कोई मेडिसिनल प्लांट है तो उससे ट्रीटमेंट वो देता है तो वो उसका धर्म है। ऐसे ही हमारे जीवन का एक धर्म होता है, हमारे परिवार का एक धर्म होता है। वहां धर्म का अर्थ उत्तरदायित्व हो जाता है, जिम्मेदारी, रेस्पॉन्सिबिलिटी। राजनीति का एक धर्म होता है, उसको राजा धर्म कहते हैं। वो कहीं पर भी होगा, वो पत्रकारिता में भी हो सकता है, वो राजनीति में भी हो सकता है, वो अध्यात्म में भी हो सकता है, वो हमारे वैयक्तिक जीवन में भी हो सकता है, वो व्यावसायिक जीवन में भी हो सकता है। व्यावसायिक धर्म है और वहां धर्म भी होता है। तो धर्म माने जो यूनिवर्सल लॉ है, जो सार्वभौमिक है, यूनिवर्सल है, जो साइंटिफिक है, वैज्ञानिक है, जो सेक्युलर है, जो पंथ निरपेक्ष है। धर्म निरपेक्ष शब्द निरर्थक है। बेपढ़े लिखे, ना समझ, नादान लोगों के द्वारा, अप्रबुद्ध लोगों के द्वारा, जिनको भाषा का बोध नहीं है, उन लोगों के द्वारा प्रयोग किया गया एक निरर्थक शब्द है, अर्थहीन शब्द है धर्मनिरपेक्षता। धर्मनिरपेक्षता शब्द अर्थविहीन होता है, पंथ निरपेक्षता होता है जिसमें कोई मत का, पंथ का, संप्रदाय का आग्रह नहीं होता। मैं इसको भी आगे रखूंगा। धर्म वह जो साइंटिफिक है, यूनिवर्सल है, सेक्युलर है, और उससे भी आगे जो सर्वहितकारी है, सर्वसमावेशी है, जो इंक्लूसिव है, सस्टेनेबल है, वो धर्म है। अब धर्म को लेकर के तो कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। हमारे भारत में जैसा मैकाले चाहते थे कि मैं ऐसे भारतीय बनाना चाहता हूं जो खून से, ब्लड से तो हिंदुस्तानी हो, लेकिन विचारों से, भावनाओं से वो ब्रिटिशों जैसे हों। तो कुछ ऐसे लोग हमारे यहां पैदा हो गए। अपने आप को धार्मिक कहने में उनको ग्लानि होती है, शर्म आती है। लेकिन मैं गर्व से कहता हूं, मैं एक धार्मिक व्यक्ति हूं, मैं एक आध्यात्मिक व्यक्ति हूं, मैं एक भारतीय व्यक्ति हूं, और भारतीयता और आध्यात्मिकता को और आधुनिकता को साथ में लेकर के चलने वाला व्यक्ति हूं।
और धार्मिकता, आध्यात्मिकता, आधुनिकता और विकास का विरोध नहीं है, बल्कि जो व्यक्ति धार्मिक होगा वो विकासवादी होगा, वो मानवतावादी होगा, वो अध्यात्मवादी होगा और राष्ट्रवादी होगा। तो कहीं पर भी इसमें अंतर्विरोध नहीं है। तो फिर ये अंतर्विरोध कहां आता है? अंतर्विरोध आता है संप्रदायों में, और संप्रदायों के कारण से नहीं आता, संप्रदायों के मानने वाले व्यक्तियों के कारण से आता है। सभी संप्रदायों में धर्म तत्व एक जैसा रहता है। धर्म माने, यदि मैं उसको शब्दों में कहूं तो अहिंसा, नॉन वायलेंस। धर्म माने ट्रुथ, सत्य। धर्म माने चोरी न करना, ईमानदारी, अस्तेय। धर्म माने संयम, सदाचार से जीना, सादगी से जीना, ब्रह्मचर्य। धर्म माने जो कुछ हमें प्राप्त हुआ है वो अपने लिए ही नहीं है, जो कुछ हमें प्राप्त हुआ इस समष्टि के सहयोग से हुआ। मैं एक नितांत एक व्यक्ति नहीं हूं, मैं इस समष्टि का एक घटक और समष्टि के सहयोग से हूं। मेरे शरीर की, मेरे स्किन की, मेरे ब्लड की, मेरे बोन की एक एक कोशिका, मेरा ईच एंड एवरी सेल, उनसे बनने वाले टिश्यू, उनसे बनने वाले ऑर्गन, उनसे बनने वाला पूरा सिस्टम, मेरा पूरा एग्जिस्टेंस इस पूरे समष्टि के सहयोग से है। मैं अकेला नहीं हूं। मेरा कर्तव्य है कि सारी सृष्टि मेरे लिए काम कर रही है, तो मेरा अस्तित्व भी पूरी समष्टि के लिए। This whole universe is working for me and my existence for all. ये एक दृष्टि कि सब कुछ मेरे लिए और मैं सबके लिए हूं, ये धर्म है। इसको हमारे यहां अपरिग्रह कहा। पवित्रता तन की, मन की, धन की, जीवन की, राजनीति की, चाहे वो विधायिका, कार्यपालिका, न्यायपालिका और ये चाहे खबरपालिका हो। शुचिता ये धर्म है। संतोष माने पूर्ण परिश्रम के उपरांत जो कुछ प्राप्त हुआ उसका तिरस्कार नहीं और प्राप्त की इच्छा नहीं, इसको संतोष कहते हैं। ऐसे नहीं अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलोका कह गई सबके दाता राम, नहीं करना कुछ काम, काम चोर, ये धर्म नहीं है। संतोष का अर्थ है सारे दुनिया के दार्शनिक एक बात कहते हैं, जितना इस धरती पर संसाधन है, जितने आज धरती पर लोग हैं, इससे दस गुना ज्यादा भी लोग हो जाएं तो भी सबके लिए पर्याप्त है। लेकिन यदि व्यक्ति के अंदर लस्ट है, वासना है, तृष्णा है, अविवेकपूर्ण कामनाएं हैं, तो एक व्यक्ति के लिए भी यत् पृथिव्यां बृह्ययं हिरण्यं पश्वास्त्रियः एकस्यापि न पर्याप्तं तस्मात् तृष्णं परित्यजेत्। सारी दुनिया का वैभव यदि एक व्यक्ति को भी मिल जाए तो उसको संतुष्ट नहीं कर सकता। लेकिन जो धार्मिक, सच्चा धार्मिक और आध्यात्मिक व्यक्ति है, तो वो अनुभव करता है कि मैं तो स्वयं में पूर्ण हूं, मुझे बाहर की सत्ता, बाहर की संपत्ति, बाहर का सम्मान, बाहर की समृद्धि, बाहर का ऐश्वर्य, बाहर की सफलताएं, बाहर की उपलब्धियां, ये मुझे पूरा नहीं करती, ये मुझे तृप्त नहीं करती हूं। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ये धर्म है। साथ साथ है, फिर भी अकेलापन, लोनलीनेस, अकेलापन, खालीपन, सूनापन नहीं भाई। पूर्ण संतोषी, संतोषी सदा सुखी, ये धर्म है। पुरुषार्थ करना ये धर्म है, तप करना, संघर्ष करना, अनुकूलता प्रतिकूलता, मान सम्मान, जय पराजय, लाभ हानि, ये सब होंगे, लेकिन इन सब के बीच में सम रहना, यही योग है, यही अध्यात्म है, यही धर्म है। तप, तप करना और अपने आप से दूर नहीं जाना, अपने आपे को नहीं खोना, अपने आप से दूर नहीं जाना। मैंने पहले भी बोला, we are complete in our self and this whole universe is complete is himself. वो अपने आप में पूरा है सब कुछ ना, सब कुछ अपने आप में पूरा है। तो अपने आप से जुड़े रहना, तो सारी समष्टि के साथ एक लयबद्धता होती है हमारी। और शरीर से परे एक अनविजिबल ट्रुथ है, उसको आत्मा कहते हैं, सोल कहते हैं। उससे भी परे एक अनविजिबल ट्रुथ है, उसको सुपर सोल कहते हैं। यही सृष्टि का धर्म है, इस पूरे अस्तित्व का धर्म है। तो धर्म को इस रूप में जो समझेगा वो कभी धर्म में के उन्माद में नहीं फंसेगा। एक होता धर्म उन्माद, पागलपन। पागलपन तो कहीं पर भी आ जाए वो ठीक नहीं होता है। वो धन के प्रति पागलपन हो, सत्ता के प्रति पागलपन हो, मीडिया में भी कुछ पागल लोग होते हैं, बाबाओं में भी कुछ पागल लोग होते हैं, सभी जगह होते हैं। आप बुरा मत मानना, आपने तो मुझे बुलाया बहुत प्यार से, मैं आपके लिए नहीं कह रहा हूं ये। <laughs> तो सब जगह पागल लोग होते हैं, तो <laughs> सब जगह पागल लोग हैं। तो मैंने बात की धर्म की। राजधर्म माने प्रजा के प्रति, राष्ट्र के प्रति अपने उत्तरदायित्व को बिना किसी भेदभाव और पक्षपात के निभाना, अपने लिए कुछ नहीं चाहना, देश के लिए सब कुछ चाहना। क्योंकि सारे देश का सम्मान, स्वाभिमान, सारे देश का अस्तित्व, एकता, अखंडता, संप्रभुता, उसका वर्तमान और भविष्य जिनकी नियत, नीतियों और नेतृत्व पर निर्भर करता है, वो अपनी ठीक नियत के साथ ठीक नीतियां बनाए और राष्ट्र को ठीक नेतृत्व दे, राजधर्म होता है। इसका ठीक से पालन करे। तो मैंने धर्म का, का एक व्यापक परिप्रेक्ष्य आपके सामने रखा, क्योंकि मैं धर्म को जीता हूं, मैंने धर्म को पढ़ा है, धर्म का तत्व भी आपके बीच में रखा। और धर्म में भी दो तरह के धर्म होते हैं, फिर और डीपली जाते हैं। एक होता है हमारा सांसारिक धर्म, भौतिक धर्म, एक होता है हमारा पारमार्थिक धर्म, जिसमें हम दृष्ट सत्यों से अदृष्ट सत्यों की ओर जाते हैं। जैसे जीवन दृष्ट सत्य है, इस जीवन के पीछे जो पूर्व जन्म है और जो पुनर्जन्म है वो अदृष्ट सत्य है। जैसे जिस मस्तिष्क से मैं बोल रहा हूं वो दिखता है, लेकिन इस मस्तिष्क में जो ज्ञान शक्ति है वो अदृष्ट सत्य है। सबके भीतर जो इंटेलिजेंस लेवल है वो अलग अलग है, सबकी प्रतिभा, सबका बौद्धिक सामर्थ्य, प्रज्ञा, मेधा वो एक जैसी नहीं है, वो अदृष्ट सत्य है और उसका हेतु भी अलग है, उसका हेतु अदृष्ट है। तो हम दृष्ट सत्यों को भी मानते हैं, अदृष्ट सत्यों को भी मानते हैं। दृष्ट सत्य तो सबको समझ में आते हैं क्योंकि मैटरिस्टिक होते हैं, और हर दृष्ट सत्य के पीछे अदृष्ट सत्य है। और हमारी पूरी जीवन की यात्रा दृष्ट से अदृष्ट की ओर है, मूर्त से अमूर्त की ओर है, व्यक्त से अव्यक्त की ओर है, ज्ञात से अज्ञात की ओर है। उसको हमारे यहाँ अदृष्ट सत्य का है। इसी में मोक्ष भी आता है। वह भी एक जीवन का धर्म है। जब आ, जब आपने जीवन की सारी पूर्णता प्राप्त कर ली, आपको कुछ करना और कुछ पाना शेष नहीं रहा, फिर भी आप अपना कर्तव्य का निर्वहन कर रहे हैं, जैसे सूर्य और चंद्र कर रहे हैं। ओम स्वस्ति पंथा मनुचरे मसूर्य चंद्रमसा विवा पुनर्दत्ता घ्नता जानता संगमे मही की। जैसे सूर्य अपना कार्य कर रहा है, चंद्रमा अपना कार्य कर रहा है, ये धरती एक दाना डालो हजार दाना वापस करके दे देती है। ये ये सृष्टि का धर्म है। वो अपना ऐसे ही जो व्यक्ति बिना किसी अपनी कामना के, बिना किसी लोभ और लालच के अपना कर्तव्य पूरा करता है, वो जीते जी मोक्ष धर्म में बरतता है और मरने के बाद भी उसका निर्वाण मुक्ति हो जाती है। मोक्ष धर्म है। तो जीवन के हर परिप्रेक्ष्य में ये धर्म शब्द जुड़ा हुआ है। हम यदि धर्म में जीते हैं तो सबसे बड़ी बात यह होगी कि हम अपने लिए बुरा नहीं करेंगे। दूसरी बड़ी बात यह होगी हम किसी के लिए बुरा नहीं करेंगे। मैं मनुष्य और मनुष्येतर सब जीवों की हिफाजत की कामना करता हूं, यह मेरा धर्म है। मैं कह रहा हूं जो आपको दिमाग से सही लगे, जो सही है वो धर्म है और जो गलत है वो अधर्म है।